नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों, आज मैं आप सभी को ms word के 30 most important question बताऊंगा जो कि बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। MS word MS office का एक पार्ट होता है। एम एस मतलब माइक्रोसॉफ्ट। और पिछली वीडियो में मैंने MS Excel पर डिस्कस किया था। एक्सेल एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है और ms word एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है जिस पर हम सीबी, इनविटेशन कार्ड, बहुत कुछ, बहुत सारा काम कर सकते हैं वर्ड से संबंधित। तो पूरी वीडियो देखना और वीडियो के आखिरी में मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा रोज़ की तरह, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन उसको प्रेस कर लीजिए और फिर घंटी भी दबा देना। फिर चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, ms word की विशेषताएं क्या है? तो इसमें स्पेलिंग चेकिंग और ग्राफिक्स, ये दोनों विशेषताएं ms word में होती हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा, दोनों। अब next second number, MS word को रन कमांड के द्वारा खोलने के लिए क्या टाइप करते हैं? तो win word, option number B, run command में विन वर्ड टाइप करने पे ms word खुलता है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट, ms word में बनाई गई फाइल को किस नाम से जाना जाता है? तो डॉक्यूमेंट। चलिए नेक्स्ट, पेज सेटअप कमांड की सहायता से किनको बदला जा सकता है? तो ए में है मार्जिन, पेपर साइज, कलर और बी में पेपर स्रोत, लेआउट, तीन सबको बदला जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, ए और बी। अब नेक्स्ट, ms word को ओपन करने पर कितनी स्क्रीन विंडो पर दिखाई देती है? तो दो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। अब चलिए नेक्स्ट, किस कमांड द्वारा डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने से पूर्व देख सकते हैं? तो print preview, option number C इसका आंसर होगा। अब नेक्स्ट, ms word 2007 में फाइल को खोलने, सेव करने एवं बंद करने से संबंधित कौन सी कमांड होती है? तो ऑफिस बटन। अब नेक्स्ट, कार्य क्षेत्र को मापन के लिए किस बार का उपयोग किया जाता है? तो टास्क बार का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट, एक रेफरेंस है जो डॉक्यूमेंट के एक भाग की सूचना दूसरे भाग को दिखाता है, तो है क्रॉस रेफरेंस। ठीक है, अब नेक्स्ट, सिलेक्टेड लाइन को डबल अंडरलाइन करने की शॉर्टकट कुंजी है, तो option number C control plus shift plus D, ये डबल अंडरलाइन की है। अगर सिंगल की बात करें तो कंट्रोल प्लस यू। ठीक है, शॉर्टकट की के भी एक मैंने वीडियो बनाया जिसमें सारा डिस्कस किया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो। उसको नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको ज़रूर देख लेना। अब चलिए नेक्स्ट, ms word 2010 का पहला मेनू कौन सा है? तो फाइल। फाइल तो सब में पहला ही होता है लगभग। चलिए नेक्स्ट, Twelve number, MS word में सबसे नीचे जो स्क्रीन प्रदर्शित होती है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे स्टेटस बार कहा जाता है। MS word में भी ऐसा होता है, MS Excel में भी ऐसा होता है। तो नीचे जो सबसे होती है उसको स्टेटस बार कहते हैं और जो ऊपर होता है उसको टाइटल बार कहते हैं। अब चलिए नेक्स्ट, MS word में सबसे ऊपर दिखाई देने वाली बार को क्या कहते हैं? ये देखो आ गया ऊपर वाला भी, तो उसको टाइटल बार कहते हैं। अब चलिए next, foot note and note का उपयोग किसके लिए किया जाता है? रेफरेंस के लिए किया जाता है। चलिए नेक्स्ट, 15 नंबर है, कौन सी ग्राफिक आपकी सूचना और विचार का दृश्य प्रेजेंटेशन है? तो है स्मार्ट आर्ट। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब किए हो तो ज़रूर कर लेना और बेल आइकॉन भी दबा देना। अब चलिए नेक्स्ट, अब 16 नंबर है, एक विषय सूची है जो डॉक्यूमेंट में अपने संबंधित रेफरेंस पेज के साथ उपस्थित होता है, तो कौन सी है वो? वो टेबल ऑफ कंटेंट। ये गलती से ऑफ हो गया है लेकिन ये ऑफ है। टेबल ऑफ कंटेंट एक विषय सूची है जो डॉक्यूमेंट में अपने संबंधित रेफरेंस पेज के साथ उपस्थित होता है। अब चलिए नेक्स्ट, 17, अंतिम कमांड के प्रभाव को नष्ट करने की कौन सी कमांड होती है? ऑप्शन नंबर सी अंडो। कोई भी काम किए हो अगर आप तो उसको नष्ट करना है तो अंडो दबा दोगे, मतलब इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जेड। और इसको रेडो, रेडो मतलब फिर से वापस लाना है तो रेडो, रेडो का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस वाई। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट, किस कमांड की सहायता से किसी भी टेक्स्ट या ग्राफिक को अस्थायी रूप से हटाया जा सकता है? तो डिलीट। चलिए नेक्स्ट, डॉक्यूमेंट बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करते हैं, तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है जिसमें हम डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। एक्सेल तो स्प्रेडशीट के लिए होता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के लिए, वर्ड ही है जिसमें हम डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो कंट्रोल प्लस डी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। वैसे शॉर्टकट की का वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देख लेना, उसमें सारा मैंने बता दिया एक ही वीडियो में। चलिए नेक्स्ट, 21, अपने टेक्स्ट को इंडेंट देने के लिए आप कौन से टैब पर पैराग्राफ ग्रुप में डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं? तो होम में ऐसा कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, किस कमांड की सहायता से किसी भी टेक्स्ट, फुटनोट, एंड नोट या मार्क को सर्च किया जा सकता है? तो गो टू। ठीक है, अब नेक्स्ट, समानार्थक शब्दों की शब्दकोश है जिसका उपयोग समानार्थक शब्दों को खोजने के लिए कर सकते हैं, तो थिसोरस। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट, वर्ड 2010 के फाइल मेनू के क्या कार्य कर सकते हैं?
नई फाइल बनाना हो तो, पुरानी फाइल खोलना और फाइल सेव करना, तो सब कुछ कर सकते हैं, उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट 25, किसके ज़रिए आप वर्तमान डॉक्यूमेंट की किसी लोकेशन को दूसरे डॉक्यूमेंट या वेबसाइट से जोड़ सकते हैं? तो वह हाइपर लिंक। चलिए नेक्स्ट, सबस्क्रिप्ट करने की शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल प्लस इक्वल टू, इसको खोलते हैं बराबर, इससे क्या होगा, सबस्क्रिप्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, लाइन के आरंभ में जाने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो होम, होम दबाने से हम लाइन की स्टार्टिंग में पहुंच जाएंगे। चलिए नेक्स्ट, ms word में बनी हुई फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? तो डॉक्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट, ms word 2007 में टेक्स्ट सेलेक्ट करने पर स्वतः प्रदर्शित होता है, तो होता है मिनी टूल बार। ये सिर्फ ms word में ही नहीं, कहीं पे भी हम अगर टेक्स्ट सेलेक्ट करते हैं तो हमारे सामने लगभग मिनी टूल बार ही प्रदर्शित होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट, आज का आखिरी 30 नंबर, वेब पेज डिजाइन करते समय कौन सी स्क्रिप्ट भाषा का प्रयोग किया जाता है? तो एच टी एम एल, सबको पता होगा ये। और एच टी एम एल का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। अब आते हैं आज के क्वेश्चन पर। उससे पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना। अब आज के क्वेश्चन पर आते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन तो नहीं बताया, लेकिन इसके बारे में मैंने डिस्कस किया वीडियो में, तो आपको बताना है ये ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ है, या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। अब आज का दूसरा क्वेश्चन है, सबस्क्रिप्ट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? चार ऑप्शन है, shift plus S, control plus equal to, control plus shift plus dollar और कंट्रोल प्लस माइनस। इनमें से इसका आंसर क्या होगा उसको आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। आंसर ज़रूर लिखा करो, कमेंट ज़रूर किया करो, ताकि मुझे भी पता चले कौन-कौन मेरी वीडियो को देखता है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप सबको ऑल द बेस्ट। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।